पुलिस ने एक और अंतराश्टी नसा तस्करी को पकड़ा है गोरतलब है कि सोलन में चिट्टा तस्करी में पकड़े गए हमीरपुर निवासी के खुलासे के बाद पुलिस ने दिल्ली के उत्तमनगर से नाइजीरियन को गिरफतार किया है एस पी सोलन जिब कोवार ने मामले की पुष्टी की उन्होंने बताया कि 35 वर्षी नाइजीरियन को उन्होंने फकड़ा है साथ ही उन्होंने बताया कि 5 महीने में उन्होंने 31 मामले चित्टे के दर्ज किये हैं जिसमें 42 लोगों को अब तक हवालात पहुचा चुके है अभी दो तारीक को लगबग दस बजे जब हमारी रात को एक टीम गस्त पे थी तो दियों घाट के पास एक सुचना मिली थी हमें कि एक अमित उर्फ इशू है जो हम इरपूर का रहने वाला है यहां दियों घाट में रहता है और हेरोईन यहां पे बेचता है तो इस पे जब इस टीम ने उसके कमरे पे रेड की थी तो वहां से हमें 11.45 ग्राम हेरोईन और उसके अलावा कुछ अन्यूज़ सिरिंजिस और कुछ और मेटीरियल मिला था इसमें NDPS के तार्ट केस दर्च किया गया था और इसको गिरफतार किया गया था और इससे जब इंटरोगेशन की गई तो इसने डिस्क्लोज किया कि यह जो हेरोईन है यह दिल्ली से किसी फर्नर से लाया है इसी कड़ी में आगे पुलिस ने जांच करते हुए एक टीम दिल्ली भेजी और वहां से एक ब्यक्ति जो अपने आपको नाइजीरियन मूल का बताता है और अपना नाम उसने नेना एवरिस्टस बताया है 35 साल इसकी एज है इसको उत्तम नगर दिल्ली से गिरफतार किया गया है फर्दर इन्वेस्टिगेशन इस केस में चल रही किमाचिल एक्सप्रेस के लिए सोलन से अमर प्रीट सिंग की रिपोर्ट